अगर हनुमान जी के भक्तों ना तो हनुमान जी के बारे में ये तिन रोज़िक बाती तो सबसे पहले आपको पता होनी जाए अगर हनुमान जी के सचे भक्तों तो सबसे पहले ना कमेंट में जाके जैश्री राम जरूर लिखना हर कोई इनसान लिखना जो वीडियो देख र रही थी तभी हनुमान जी ने अपना पंच मुखी रूप लिया जिनने उनके पात सर्थ है इसलिए हनुमान जी को पंच मुखी के नाम से भी जाना जाता है नमबर तीन दोस्तों कि आपको पता है कि हनुमान जी सदा अपनी गदा को अपने बाएं हाथ में रखते थे इसलिए हनुमान जी को वा महस्तम गदायुक्तम भी बोला जाता है दोस्तों इस वीडियो में लाइक से ज़्यादा कमेंट में जै शीडा और जै हनुमान जरूर लेना और वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आप आने वाली अगली वीडियो को देख सको दोस्तों